आखिरकार समाजवादी पार्टी संरक्षक मुलायम सिंह यादव की हिदायत और नसीहत अखिलेश यादव ने मान ही ली और अब अखिलेश यादव सांसद आज़म खान के समर्थन में उतरने जा रहे हैं। जी हां, मुलायम सिंह यादव ने पिछले दिनों आज़म खान के समर्थन में आंदोलन का जो ऐलान किया, उसका असर होता दिख रहा है। माना जा रहा है कि आज़म खान पर दर्ज हुए मामलों के खिलाफ रामपुर में सपाइयों का जमावड़ा लगेगा। दरअसल समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव ने आज़म खान के मामले में अब खुद कमान संभाल ली है। वो 9 सितंबर को रामपुर जाएंगे। पार्टी की तरफ से भी इसी दिन रामपुर कूच की तैयारी है। बताया जा रहा है कि समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव 9 सितंबर को करीब 4 बजे पीडब्ल्यूडी गेस्ट हाउस आएंगे और रात को गेस्ट हाउस में ही रुकेंगे। आपको बता दें कि पिछले दिनों एक लंबे अरसे के बाद मुलायम सिंह ने आज़म खान के समर्थन में प्रेस कॉन्फ्रेंस की और पार्टी के कार्यकर्ताओं से इस मामले में एक बड़ा आंदोलन करने को कहा। मुलायम सिंह यादव ने कहा था कि आज़म खान ने बहुत मेहनत से जौहर यूनिवर्सिटी बनाई है। उन्होंने देश विदेश से चंदा लेकर और अपनी सारी पूंजी लगाकर बहुत अच्छी यूनिवर्सिटी बनाई है, लेकिन महज दो बीघे जमीन के लिए उन पर गंभीर धाराओं में मुकदमा दर्ज किया गया है। आज़म खान पढ़े लिखे और एक गरीब परिवार के जमीन से जुड़े हुए नेता हैं। आज उन्हें परेशान किया जा रहा है, उन्हें जालिम तक कहा गया। बीजेपी सरकार जानबूझकर आज़म खान को परेशान कर रही है। मुलायम ने समाजवादी पार्टी के सभी कार्यकर्ताओं और नेताओं से आजम के समर्थन में खड़े होने की अपील की। उन्होंने कहा कि इसमें वो खुद भी शामिल होंगे। अब आज़म खान के मामले में पार्टी चुप नहीं बैठेगी। आज़म खान आंदोलन करें, हम उनके साथ हैं। आजम की बेइज्जती की जा रही है, कार्यकर्ता इसका विरोध करें। याद दिला दें कि आज़म खान के खिलाफ रामपुर जिला प्रशासन ने बड़ी कार्रवाई की है। उन पर 80 केस दर्ज हो चुके हैं। इससे पहले अखिलेश यादव ने पिछले महीने सपा कार्यकर्ताओं को रामपुर कूच करने का आदेश दिया था, लेकिन प्रशासन के आगे सपा का ये शक्ति प्रदर्शन उतना कारगर नहीं हुआ जितना होना चाहिए था। इसकी वजह खुद अखिलेश यादव का इस प्रदर्शन से दूरी को माना गया। अखिलेश ही नहीं, सपा के तमाम बड़े नेता रामपुर नहीं पहुंचे और नेत्रविहीन सपा कार्यकर्ता छिटपुट प्रदर्शन में सिमट कर रह गए। इधर आज़म खान पर कार्रवाई लगातार जारी है। अब तक उन पर कुल 80 केस दर्ज हो चुके हैं। इनमें चोरी, जमीन कब्जाने, डकैती की तमाम धाराओं के तहत मुकदमे शामिल हैं। असल में uttar pradesh राज्य की 13 विधानसभा की सीटों पर उपचुनाव होने हैं। इसमें एक सीट रामपुर की भी है, जहां से आज़म खान विधायक थे।
लिहाजा अखिलेश किसी भी हाल में नहीं चाहेंगे कि इस सीट पर पार्टी को हार का सामना करना पड़े, जिसके कारण अब वह आजम के पक्ष में रामपुर में उतरकर उपचुनाव के लिए आज़म खान का समर्थन हासिल करना चाहते हैं।
और आप हमसे जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें यूट्यूब पर, फॉलो करें ट्विटर पर और लाइक करें फेसबुक पर। और ज्यादा जानकारी के लिए newsnasha की वेबसाइट पर जाएं। आपको टाइप करना होगा सिर्फ newsnasha.